हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। आज मैंने लंच में हेल्दी खाना बनाया है। बच्चे, बच्चों के आजकल एग्ज़ाम चल रहे हैं तो एग्ज़ाम की वजह से वो टिफ़िन तो लेके जाती नहीं है तो आए थे तभी खाना बनाया था। मैंने करेले को का ऊपर से छील लिया है, छील के और अच्छे से पानी में धो लिया है, धो के और इनको ऐसे लंबे लंबे कट कर लिया है। लंबे लंबे कट करके और अब मैं इनको एक साथ एक कटोरे में डाल दूँगी और नमक नमक मिला के रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। इतने हम प्याज और मिर्ची काट लेंगे। करेले वैसे बच्चे खाते नहीं हैं, लेकिन मैंने आज लंच में करेले ही बनाए हैं और बच्चे ने खाए भी खूब मज़े से थे। मैंने यहाँ पे मिर्ची काट ली है लंबी लंबी और करेले वो प्याज काट लिए हैं। अब मैं इन करेलों को धो लूँगी अच्छे से, जब नमक डाला था उनको अच्छे से मिसल लूँगी जिससे इसके जो कड़वाहट है वो निकल जाएगी। दो तीन पानी से साफ़ बार धो लूँगी, दो बार साफ़ पानी से धो लूँगी जिससे कि इसका जो नमक और नमक डाला था वो भी निकल जाएगा और जो कड़वाहट है इसकी वो भी निकल जाएगी, बिल्कुल साफ़ हो जाएँगे। ऐसे निचोड़ निचोड़ के मैं सबको एक प्लेट में निकाल लूँगी। अब मैंने एक कड़ा, कढ़ाई में तेल गरम कर दिया है। तेल गरम करने के बाद अब मैं इसमें जीरा डालूँगी, हींग डालूँगी। मैं इसको केवल नॉर्मल तरीके से बनाऊँगी, कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ नहीं डालूँगी, सिर्फ प्याज और मिर्ची डाली है और मसाले डालूँगी और ऐसा कुछ नहीं। फ्राई जैसे फ्राई आलू फ्राई करते हैं उसी तरह इसको भी मैं फ्राई करूँगी। बच्चों को फ्राई करी हुई चीज़ें ज़्यादा पसंद आती हैं। जैसे प्याज और मिर्ची थोड़ी सी पक गई हैं तो मैंने इसमें करेले डाल दिए हैं और इनको भी मैं थोड़ी देर तेल में फ्राई होने दूँगी। अभी मैंने इसमें कोई मसाला नहीं डाला है और इतनी देर जब तक वो फ्राई होती है तब तक मैं, मैंने एक चुकंदर को धो के और मैश कर लिया है। चुकंदर को बारीक बारीक मैश कर लिया है एक कद्दूकस से। अब इसमें मैंने मसाला डाल दिया है, मिर्ची, धनिया, हल्दी एक एक टीस्पून डाली है मैंने, एक चम्मच, और नमक डाला है थोड़ा सा। और अब इसको मिला के अच्छे से मिला लूँगी और इसको थोड़ी देर और पकने देंगे। फिर इसको बार बार बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसको थोड़ी देर ढक के पकाएंगे। अब ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है देखो। और अब मैंने इसको चुकंदर को एक में काट ली, एक बाउल में निकाल लिया है और एक कटोरी इसमें मैंने आटा डाला है। आटे में नमक डाल के और इसको आटे को गूंद लूँगी। पानी डाल के गूंद, गूंदने के बाद में देखो अच्छे से सॉफ्ट डो बना लूँगी। हमारा आटा भी गूंद के तैयार हो गया है। अब मैं इसकी रोटियां बनाऊंगी। बच्चे वैसे तो चुकंदर खाते ही नहीं हैं, तो मैंने सोचा चलो आटे में डाल के ही बच्चों को चुकंदर खिलाया जाए।
बच्चे वैसे खाने में बहुत नखरे करते हैं, लेकिन जब बच्चों को अच्छे से भूख लगती है तो वो कुछ भी खा लेते हैं। मैंने एक छोटी सी लोइया तोड़ के पराठा बना दिया है और ये सिकेगा, सिकने का, सिकने तक वेट करेंगे, फिर इसके घी लगा के अच्छी तरह सेक लेंगे। दोनों तरफ़ घी लगा के मैंने अच्छी तरह सेक लिया है। देख लो, दिखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। और बच्चों ने ये खाया भी बहुत प्यार से था, खूब मज़े से खाया था। देखो, थाली भी कितनी सुंदर लग रही है।